इस बार का बिहार विधानसभा चुनाव असल मायने बिहार में बिहार के भविष्य को तय करेगी। एक तरफ महागठबंधन तो दूसरी तरफ एनडीए, और तीसरे मोर्चे की अगर बात करें तो देवेंद्र यादव और समाजवादी जनता दल के देवेंद्र यादव और असदुद्दीन ओवैसी बिहार की राजनीति में प्रवेश कर चुके हैं। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मायावती की पार्टी बसपा भी और पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी भी एक साथ अलायंस करके बिहार विधानसभा चुनाव में अपनी किस्मतें आजमा रही है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जेपी सेनानी Ramayan जीवनदानी, जो बसपा के नेता हैं। सर, सबसे पहले आपका Hind Click के खास प्रोग्राम राजनीति मंथन में आपका स्वागत है।
धन्यवाद आसिफ जी।
सर, बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर के जिस तरीके से सभी पार्टियां तैयारियों में लगी है, खासकर अगर बसपा पार्टी की बात करें तो छपरा विधानसभा से आप अपनी उम्मीदवारी का दावा कर रहे थे, लेकिन पार्टी के आला कमान द्वारा आपको दरकिनार किया गया है, इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
आसिफ जी, पार्टी की बनावट के मैं प्रतिकूल रहा। बनावट इस मामले में कह रहा हूँ कि सभी पार्टियाँ आज जातियों का की गिरोहबंदी है। उनके नेता हैं और उनके पीछे बधुआ मजदूर की तरह उनकी जाति के लोग हैं। बहुत जातियों की पार्टियाँ हैं, बहुत जातियों के लोग हैं उनके साथ। तो राजनीति तोड़ती है, जहाँ धर्म हमें जोड़ता है वहीं पर राजनीति तोड़ने का काम करती है। तो आज की ये राजनीतिक पार्टियाँ लोगों को तोड़ तोड़ करके गिरोहबंदी कर लिया है। जिस जाति की के नेता हैं उनकी पार्टी है, उस जाति के लोग उनके साथ हैं। और यही कारण है कि आज गठबंधन धर्म अनिवार्य हो गया है। अकेले तो कोई सत्ता हासिल कर नहीं सकते हैं, इसलिए अनेकों दलों का गठबंधन बना लिया जाता है और इसके साथ अनेकों जातियों को अपने साथ कर लिया जाता है। जोड़ा जा रहा है कि फलाने के साथ फलाने फलाने पार्टियां चली गई तो उनके साथ फलाने जाति फलाने जाति फलाने जाति का मत चला गया। उसी तरह जिस जाति का प्रतिनिधित्व करती है ये पार्टी हमारी
बसपा,
बसपा, उससे इतर मैं था।
एक बार पार्टी नेता ने कोई पूछ दिया था हमसे इंटरव्यू में कि आप सवर्ण होकर के यानी राजपूत होकर के इस पार्टी को कैसे चूज़ किए। मुझे ये बात बड़ी बुरी लगी थी। इसलिए बुरी लगी थी कि आसिफ जी, पूरा देश जानता है कि मैं जेपी जी का जीवनदानी सिपाही हूँ, उनके विचारों का वाहक हूँ। और हमारी शुरुआत ही हुई है राजनीति में या समाज सेवा में या सार्वजनिक जीवन में। तो जाति छोड़ो, जनेऊ तोड़ो, संप्रदाय मिटाओ, सबको जोड़ो, नया समाज बनाओ।
तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि स्वर्ण होने को लेकर के आपके साथ भेदभाव हुआ है?
ऐसा था, मेरी जाति आड़े आई थी, मैं उनके बनावट में सूट नहीं कर रहा था उन लोगों की दृष्टि में। हमारी दृष्टि में वो अस्पृश्य नहीं थे, लेकिन मैं उन लोगों की दृष्टि में अस्पृश्य था। कभी अंबेडकर जी लड़ाई करते थे अस्पृश्यता, अस्पृश्य अस्पृश्यता के खिलाफ, आज अस्पृश्य कहलाने वाले अस्पृश्य लोगों को बात करके चलते हैं, उस गिरोह को बात करके चलते हैं जिनके खिलाफ उनकी लड़ाई थी कि ये छुआछूत आदि आदि की बात करते हैं, हमको बराबरी का दर्जा नहीं देते हैं। तो आज वे लोग अपने बराबरी का दर्जा अस्पृश्य लोगों को नहीं देते हैं।
तो छपरा विधानसभा की अगर बात करें तो आपकी चुनाव लड़ने की चर्चा तमाम जगहों पे हो रही थी। अब आपको क्या लग रहा है कि चुनाव आप क्या लड़ लड़ेंगे, चुनावी मैदान में उतरेंगे या फिर आप पार्टी को समर्थन करेंगे, पार्टी उम्मीदवार को समर्थन करेंगे?
रही बात कि चुनाव लड़ने न लड़ने की, तो देखो आसिफ जी, ये जनता पार्टी का सिंबल है, ये टिकट है। ये जनता पार्टी सन उन्नीस सौ सतहत्तर में जेल में बनी। आपातकाल के के समय में जब हम लोग पूरा जेल बंद था, जयप्रकाश नारायण जी का नेतृत्व था, तो जयप्रकाश बाबू के सौजन्य से इस पार्टी का जन्म हुआ। उस समय मैं भी जेल में था, बंद था इसी आंदोलन में, जिसको जेपी मूवमेंट कहा जाता है, संपूर्ण क्रांति का आंदोलन कहा जाता है। तो मैं भी बंद था, तो मेरा भी योगदान था इस पार्टी को बनाने में। और यही लेवल, ऐसी पार्टी से मुझे वंचित किया गया 1977 के विधानसभा चुनाव में।
उस वक्त जब जेपी जी ने 180 साथियों की, क्रांतिकारी साथियों की एक सूची बना करके जनता पार्टी, इसी जनता पार्टी के प्रेसिडेंट को, तत्कालिक प्रेसिडेंट चंद्रशेखर जी को सुपुर्द किया था। बिहार में तत्कालिक प्रेसिडेंट सत्येंद्र नारायण सिंह जी थे, उनको सुपुर्द किया था कि इन नौजवानों को टिकट मिलना चाहिए जो हमारे आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिए थे और अब इस आंदोलन को सफल बनाए हैं। लेकिन दुर्भाग्य से वो सूची फाड़ दी गई और हम लोगों को इससे वंचित कर दिया गया। अंजाम हुआ कि जो एक दिन भी आंदोलन में भाग नहीं लिए थे, वैसे डॉक्टर बामेश्वर सिंह जी हमारे लोकल कंस्टिट्यूएंसी जलालपुर, तत्कालिक जलालपुर से उम्मीदवार बना दिए गए। तो हम लोगों ने इसका विद्रोह किया। जेपी जी से भी पूछा तो जेपी जी ने भी कहा कि हम किसी पार्टी के गुलाम होने के लिए तुम लोगों को तो नहीं कहे हैं। हमारी तत्कालिक लड़ाई थी, कांग्रेस सामने थी तो उसको हटाना। आज अगर ये लोग गलत कर रहे हैं तो इन लोगों के भी खिलाफ हमारी सतत लड़ाई है, ये सतत क्रांति है। ये क्रांति, ये आंदोलन केवल कांग्रेस के खिलाफ नहीं, ये सतत आंदोलन है। जहाँ भी भ्रष्टाचार है उस, और जब तक भ्रष्टाचार है तब तक ये लड़ाई जारी रहेगी। तो हमने विद्रोह विद्रोह किया था। प्रथम लड़ाई उन्नीस सौ सतहत्तर में लड़ा इसी टिकट के खिलाफ। मुझे उगता सूरज मिला था, निर्दलीय उम्मीदवार घोषित किया गया, जिसका दल था, जो दल बनाने के लिए बलिदान दिया, उसको राजनीति ने दरकिनार कर दिया। जिसका कोई समर्पण नहीं था, कोई संघर्ष नहीं था, उसको दल वालों ने टिकट दे दिया। माननीय जनता ने मान लिया। माननीय जनता ने हम लोगों की यातना को, कष्ट को, संघर्ष को, लड़ाई में भाग लेने को तवज्जो नहीं दिया, मैं हार गया। अगर तवज्जो जनता देती हमारे संघर्ष को कि केवल जेपी अकेले, जेपी का ही संघर्ष नहीं था, इसमें बहुत लोगों ने बलिदान दिया है अपने जीवन का, तो हम सतहत्तर में ही आ गए होते।
सर, अगर बात करें तो कई बार आपने लोकसभा का चुनाव लड़ा, साथ ही विधानसभा का भी चुनाव लड़ा, लगभग चार मरतबा आपने चुनावी मैदान में उतरा। क्या ऐसे कारण रही कि जनता आपको नहीं चुन पाई?
जनता हर बार मुझे कहती थी कि ये निर्दलीय है, कि सबसे अच्छा नेता है, सेवा भी करता है, संघर्ष भी करता है हमारे लिए जीवन भर, जहाँ जहाँ भ्रष्टाचार है उसके खिलाफ भी लड़ता है, दिन रात जनता की सेवा करता है, लोग हमारे पास आते रहे हैं, घिरे रहते हैं। वोट देने के वक्त उन्हीं लोगों का ये नारा हो जाता था कि सबके बावजूद ये निर्दलीय है, तो निर्दलीयता मेरे लिए कलंक हो जाता था। ये मेरे लिए एक डिमेरिट, घोषित डिमेरिट बना दिया गया जनता के द्वारा, जबकि मैं अपने वसूल पर था। जेपी का वसूल था दल विहीन गणतंत्र, पार्टीलेस डेमोक्रेसी।
लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए party less democracy is required in India. आज ये पार्टियाँ, जो आसिफ जी आपने कहा कि हमको दरकिनार किया गया तो केवल जातिगत आधार पर ही नहीं, ये पार्टियाँ दुकान बन गई है, राजनीति की दुकानें हैं। तमाम पार्टियों की बात मैं कर रहा हूँ, जहाँ पर सौदा होता है टिकट लेने वालों से। काश ये हमारी माननीय मत देने वाली जनता कभी टिकटार्थी बन करके इन पार्टियों के पास जाती, तब ये दलीय और निर्दलीय का भेदभाव नहीं करती अपने प्रत्याशियों से प्रत्याशी चयन के वक्त। क्या होता है वहाँ, जब सौदा होने लगती है तो माथा टनक जाता है। मेरा भी माथा टनक।
तो कहीं ना कहीं ये भी कारण जताया जा रहा है कि इस, ये भी कारण से आप ग्रसित हैं।
बिल्कुल, हमसे भी कहा गया कि जो प्रत्याशी, दो ही प्रत्याशी यहाँ छपरा से नामांकन किए थी, टिकट मांगे थे बसपा से, तो हमसे कहा गया, कार्यालय प्रभारी मनोज, क्या नाम है मुखिया जी, मुन्ना कुशवाहा और कौन, मुकेश अहिरवार, और हमारा अभी तत्कालिक प्रदेश अध्यक्ष है कुणाल, ये तीनों बैठे हुए थे, हमारा इंटरव्यू ले रहे थे। तो वहाँ इन लोगों ने कहा, मुन्ना कुशवाहा जी के माध्यम से ही मुकेश अहिरवार जी ने कहलाया कि जीवनदानी जी, वो प्रत्याशी तो पच्चीस लाख दे रहा है, आप कितना दीजिएगा? तो आसिफ, मैं अपने मूल्य को नहीं त्याग सकता हूँ, एमएलए और एमपी बनना मेरे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, अब बड़ी चीज़ नहीं है मेरे लिए है जेपी का वैल्यू, मूल्य, कि जीवन भर इस लेन देन, अनैतिक लेन देन का मैं विरोधी रहा हूँ, इसके खिलाफ संघर्ष करते रहा हूँ और इसी के वजह से मुझे जीवनदानी की संज्ञा मिली है। और जीवनदानी का एक इतिहास, जो भी इतिहास है, छोटा मोटा ही, गाँव में ही सही, लेकिन उस पैमाने पर एक इतिहास है। इस मूल्य को त्याग कर मैं लेन देन के आधार पर टिकट लेने को तैयार नहीं हुआ और मैंने स्पष्ट कह दिया कि मैं नहीं दूंगा और टिकट खरीद करके चुनाव नहीं लड़ूंगा।
आपने जनता पार्टी का भी सिंबल लेकर आया है, स्पष्ट रूप से आप दिखा भी रहे हैं कि जनता पार्टी ने हमको सिंबल दिया है कि आप चुनावी मैदान में उतरें, तो आपकी अब क्या रणनीति रहेगी, क्या आप चुनाव मैदान में उतरेंगे छपरा विधानसभा क्षेत्र से?
ये तो टिकट मैं लेने नहीं गया। जयप्रकाश बंधु इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो जेएनयू के प्रोडक्ट हैं, एक स्कॉलर हैं। उन्होंने जैसे ही ये बात फैली कि जीवनदानी जी को टिकट नहीं मिल रहा है बसपा से, तो हमसे वो संपर्क करी, किए और संपर्क करके बड़े आदर के साथ ये टिकट ला करके मुझे दिए कि जीवनदानी जी, ये आप लोगों का इतिहास है, आप लोगों ने जेल में, सेल में और यातना सह करके और आप ही के गांव की, आप ही के घर की यह पार्टी है बनी हुई, जयप्रकाश नारायण जी की बनाई हुई पार्टी है, जो आपके होम कंस्टिट्यूएंसी के हैं, आपके नगर के हैं, आपके घर के हैं। तो ये आपका इतिहास है। आप भी उस समय जेल में रहे थे जब ये जेल में पार्टी बन रही थी, तो ये आपका इतिहास है, आप इसे संभालिए और आप इसके माध्यम से चुनाव लड़िए। मैंने जयप्रकाश जी से कहा कि जयप्रकाश जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने यह इतिहास बचा करके रखा है, जो परिवर्तन का इतिहास है। अगर यह जनता पार्टी नहीं होती, इसका इतिहास नहीं होता, तो आज गैर कांग्रेसियों को सत्ता में आने का मौका नहीं मिलता। वो चाहे कितना हो बाहुबली और बहुत विख्यात अपने को बीजेपी कहे, लेकिन बी जेपी, जेपी के आगे बी जोड़ करके अपने को बनी है। अगर जेपी को हटा दे तो जनसंघ है। जनसंघ की क्या विरासत थी, क्या विरासत थी इस लालू यादव की, राष्ट्रीय जनता दल की, क्या विरासत थी नीतीश कुमार की, ये सुशील मोदी जैसे हम थे वैसे ये लोग थे, और हमसे ज़्यादा ये लोग आंदोलनकारी भी नहीं थे, क्रांतिकारी भी नहीं थे, अनामेरिटोरियस ही थे। लेकिन यही लहर उनको बना दिया, ये टिकट मिल गया उनको सतहत्तर में, हम लोगों की सूची फाड़ दी गई। अंतर इतना ही हुआ कि आज मैं पिछड़ गया, आज ये लोग मसीहा बने हुए हैं, अपनी अपनी जातियों की पार्टी बना लिए हैं और पार्टी बना करके सीधे डाकबाजी कर रहे हैं, टिकट की बिक्री हो रही है। जाइए दुकान पर से और ख़रीद के आइए।
आपने कहा भी था कि छपरा विधानसभा चुनाव में हम बीस साल के बाद राजनीति में फिर से लौटे हैं और हमारा आखिरी बार चुनाव लड़ना होगा। तो आप आखिरी बार चुनाव लड़ना इसलिए होगा कि आप ऐसा कयास भी लगाया जा रहा है कि राजनीति से आप संन्यास लेने वाले हैं, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि जो इतिहास मुझसे छीना गया वो इतिहास तो आज हमको मिल गया। अब इस इतिहास को मैं जेपी के सामने ही सुपुर्द कर देना चाहता हूँ। जनता में चुनाव लड़ने इसलिए नहीं जाना चाहता हूँ और चुनाव नहीं लड़ने की घोषणा करता हूँ कि यह जनता मुझे बाधित किया था इसी टिकट के लिए कि आप निर्दलीय हो, सबसे अच्छा उम्मीदवार होने के बाद भी निर्दलीय हो, इसलिए हम आपको अपना मत नहीं देंगे। तो आज उस जनता को जयप्रकाश जी के माध्यम से 16 तारीख को जयप्रकाश जी की समाधि पर यह सुपुर्द करूंगा जनता को कि भी कि आज यह टिकट आप संभालिए, जीवनदानी आपके साथ नहीं है, जीवनदानी आपके बीच नहीं है, आपका यह टिकट आपके सामने है। जिस टिकट के लिए आप हमें वंचित किए थे वो टिकट आप लोगों के सामने है।
और मैं चुनाव नहीं लड़ूँगा, इसलिए कि आज की राजनीति में अब चुनाव नहीं, अब संघर्ष की ज़रूरत है और पुनः संपूर्ण क्रांति होगी, संपूर्ण क्रांति होगी। जो लोकतंत्र पर घन घटा घिरी है, हरगिज न व्यर्थ होगी, संपूर्ण क्रांति होगी, संपूर्ण क्रांति होगी। आज लोकतंत्र को बचाने के लिए पुनः ये दल के नाम पर दुकान खोले हुए लोगों को, लोगों के खिलाफ हम जनता को आहूत करेंगे और सीधा अब संघर्ष होगा कि इन दुकानदारों को हटाओ, राजनीति को, लोकतंत्र को बचाओ आज इन लोगों से। अगर जनता मानेगी तो संघर्ष तेज होगा, नहीं मानेगी तो संघर्ष तेज नहीं होगा। डेमोक्रेसी सबका है, केवल हमारा ही तो नहीं है। अगर।
तो छपरा विधानसभा क्षेत्र से बसपा पार्टी से अपनी उम्मीदवारी का दावा कर रहे थे, लेकिन बसपा पार्टी ने कहीं ना कहीं इनके साथ भेदभाव किया है। और ये जेपी सेनानी हैं, लगातार मजदूरों के हित में कई बड़े बड़े आंदोलनों के इन्होंने नेतृत्व किया है। और बात करें तो ये भी इनके द्वारा पार्टी पे और ख़ास करके सभी राजनीतिक पार्टियों पे आज के दौर में ये आरोप लगाया जा रहा है कि अब डेमोक्रेसी रह नहीं गई है, एक राजनीति की दुकान खुली हुई है, पैसा फेंकिए और अपनी उम्मीदवारी का टिकट लेकर जाइए और अपने विधानसभा क्षेत्र से आप चुनाव लड़िए। और जनता को इस बार सोचना चाहिए कि आपका भविष्य कैसा हो, वैसे नेता को आपको चुनना चाहिए। Hind Click के लिए आसिफ खान की रिपोर्ट।